करें हैं है है हुआ है अगा है कि आप अच्छे होगे खैरियस होगे आज एलेडी बल्ब आपको बताते एक कैसे रिपेर होता है कैसे बनता यह देखो यह 9 वाट का LED बल्प है यह 711-2029 का बल्प है देखो यह लगाते हैं इसको holder में यह एक दम धीमा light दे रहा है बिल्कुल भी नहीं के बराबर में चालो होता है देखो यह देखो इस तरीके से यह चालो हो रहा है यह देखो ऐसे यह आपके समझ में नहीं आएगा तो बोड़ा मैं इसको लाइट को आफ करता हूँ और आपको बताता हूँ देखो ऐसे देखो यह लाइट है ना तो बहुत ही कम लाइट दे रहा करते हैं भी और शेयर करते हैं आप से क्रम्टन कंपनी का यह LED बल्प 9W का यह मेरी वीडियो आपको अच्छे लेगे तो प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब करना यह खोल लेता हूं मैं देखो इसकी डियो भी देखो यह खोल ले हूं मैं इसके अंदर देखो छोटे- यह एक तार लेना है आपको वायर लेना है और ऐसे वायर से आपको इसको शोट करना है लाइटों को देखो यह यही फॉल्ट है यह लाइट शोट है यह LED एक शोट है इसकी देखो यह शोट है इसको अपने को क्या करना है अभी लाइट अन करता हूं मैं और यह निकाल ले लेता हूं देखो इससे अपने को निकालना है यह टेस्टर की मदद से मैं इसको अभी उखाड लेता हूं देखो इस तरीके से आपको भी इसको उखाड लेना है ऐसे ही और अच्छे से साफ करके इसको शोल्डर मार देना है भी इस शोल्डर वायर ले ले लेता हूं मैं और शोल्डर भी ले ले लेता हूं और अब इसको शोल्डर करता हुए देखो यह मैंने होल्डर में लगा दिया हूँ और इसको डारेक्स सीरीज पर मैं इसके शोल्ड कर रहा हूँ देखो यह शोल्ड हो गया और लाइट भी चलो हो गया देखो यह है अपनी लाइट ऑप Uh हो गए अभी यह कहीं पर भी आप इसको लगा सकते हैं और यह इसकी लाइफ बढ़ गई है देखो यह वापस लगा के बताता हूँ मैं आपको देखो यह वही लाइट है और यह लाइट यह डियो भी उपर से मैं इसकी लगा देता हूँ देखो यह इस तरीके से यह लग गई आप जह चाहे इसे लगा सकते हो इस तरीके से आपको यह LED रिपेर करना है थैंक यू